देखो यह question में नमस first part में है पूरा solve करूँगा अधरवाइद मा oral करा देखो gx जो हम यहाँ पर x रखेंगे तो g of x तो यह g of x कितना होता है कि 1 upon x इसे use होगे है तो बच्चे का कि मैं पर फस्ट g of 1 upon x यह वाला g यूज वो रहे है ठीक है g of 1 upon x ठीक है अब यह g of x कितना होता है एक्स और gx कितना आ रहे है 1 upon x ठीक है तो 1 upon x अब यह g of x है नहीं कि इसका उल्टा तो कितना जाए एक्स हो जाएगा f of x फिर fx तो fx यह तो overall result कितना आ रहे है है यहां से left hand side जो कितना आ रहे है एक्स यहां देखो x ठीक है g of x is 1 upon x फिर 1 upon x ठीक है उसका उल्टा x और फिर 1 upon x तो यहां से 1 upon x आ रहे हैं तो बराबर नहीं तो यह option नहीं हो सकता इसमें देखते हैं x इसके लिए क्या हो गया 1 upon x उसका reciprocal x फिर उसका reciprocal 1 upon x ठीक है तो यहां से कितना आएगा 1 upon x इससे यहां देखते हैं x उसका reciprocal 1 upon x फिर 1 upon x 1 upon x का x हो गया और x का फिर कितना हो गया 1 upon x बराबर आगे ना तो b is the correct option और भी देख लेते हैं यह कितना gx के रहे है कितना 1 upon x यह 1 upon x रहेगा इधर x हो जाएगा फिर 1 upon x हो जाएगा फिर 1 upon x रहेगा फिर x हो जाएगा और फिर क्या हो जाएगा x रहेगा यहां से क्या र बराबर नहीं आ रहा है इसमें देखते हैं एक्स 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 ए minus e की पावर 2, then the value of, इसे खुल है, sec x क्या होता है, 1 upon cos x, 10 square है, 10 cube, sin q upon cos q x, 1 upon sin x, sin square, lcm आ गया, cos square x plus, sin square x upon cos q x, sec cube x होता है, यह तो 1 होता है, 1 upon cos is sec, sec को क्यों लिख सकते हैं, अगर मैं इसे हैसे लिख दूं, sec square x की पावर 3, बैसे sec square x क्या होता है, 1 plus sin square x, और 10 square x की value रख दो, इतनी 1 minus e square, 1 plus 1 minus e square की पावर 3, 2 minus e square, 2 minus e square की पावर 3,